सबसे स्टाइलो ब्रांड, सबसे प्रेस्टीजियस ब्रांड तो शायद आप में से अधिकांश लोग एपल का नाम जरूर लेगे तो एपल के फाउंडर स्टीव वोजनियाक ने ऐसा क्या कह दिया कि भारती इस टालवाट्स हिल गए स्टीव वोजनियाक ने कहा इंडिया के लोगों के सक्सेस का मायना ही अलग है यहां के लोगों का सक्सेस का आर्थ यह अच्छे से पढ़ाई करो कैसे भी करके एक अच्छी सी नौकरी करो शादी करो, हो सके तो एक मर्सडिज खरीद लो और इतना ही overall मिलाके इनके success का parameter है साथियो जैसे ही Steve Wozniak ने कहा पूरे Twitter पे वार छड़ गया टॉप के Indian लोग reply करने लग गये और Steve Jobs ने एक कदम और आगे बढ़के ये भी कह दिया कि India में innovation होई नहीं सकता उन्होंने कहा India की जो बड़ी IT company Infosys है वो भी एक सीमा के परे नहीं जा सकती वो भी innovate नहीं कर सकती और प्रश्ण ये उठता है कि सबको इतना irritation क्यों हो गया Steve Wozniak की बात पर Steve Wozniak के कुल संपत्ती 649 करोड किये और उसका जवाब किस ने दिया आनंद महिंद्रा ने जिसकी संपत्ती 10,000 करोड किये आनंद महिंद्रा ने Steve Wozniak से कहा आप अगली बार आईए सुर बदले वे मिलेंगे लेकिन प्रश्ण ये है क्या Steve Wozniak ने जो कहा वो सच है क्या हम भारतिये पढ़ाई के नाम पर सिर्फ एक अच्छी नौकरी के लिए पढ़ाई करते है स्रिफ क्लास में नंबर स्कोर करने के लिए पढ़ाई करते है यदि मैं यहाँ आज आपसे कहूँ कि Steve Wozniak ने कुछ गलत नहीं कहा तो शायद आप में से कुछ लोगों को बुरा लग जाए लेकिन मैं आज आपसे प्रश्ण पूछता हूँ आपका बच्चा जिस स्कूल में पढ़ता है वहाँ क्या चीज का वार है क्या एक एक नंबर का वार नहीं है आपका बच्चा स्कूल में डाट निखाया जब उसके नंबर कम आए क्या आपके बच्चे ने कभी कोई तोड़ फोड़ कोई नई चीज क्रियेट करने की कोशिश की तो उसको सराना मिली या बदले में पेरेंट्स को बुलाया गया कि देखो आपका वच्चा क्या करता है साथियो हमारे इंडियन स्कूली सिस्टम में एक्स्प्रिमेंट और रिसर्च के लिए कोई जगा नहीं है यहां तक की टीचर ने जो अंसर सिखाया है उसकी जगा आपने दूसरा अंसर लिख दिया तो टीचर आपकी क्लास ले लेगी कि क्या कहीं ट्यूसन जा रहे हो या किसी दूसरी बुक से पढ़ रहे हो या ज़्यादा होश्यार बनते हो जो मैंने पढ़ाया वो नहीं लिख सकते यहाँ पर कोई अभिव्यक्ति की स्वतंतरता या आईडियास की स्वतंतरता जैसा कुछ है ही नहीं इस देश की स्थिति ऐसी है दोस्त कि यदि केस स्टड़ी की जाए तो इंग्लीश जो पढ़ा रहा है टीचर 80% स्कूलों में खास कर टीयर 2 टीयर 3 सिटीज में उसको खुद इंग्लीश नहीं आती है जो personality development पढ़ा रहा है उसको देखने के बाद आपकी personality development करने की इच्छा ही खता हो जाएगा आप बोलो कि मैं जैसा ही हूँ ऐसा ठीक यह हालात है छोटे छोटे स्कूल में मेरा खुद का बच्चा स्कूल में पढ़ता है आपका बच्चा स्कूल में पढ़ता होगा हम सब के बच्चे स्कूल में पढ़ते है आज स्कूल में जो craft का assignment मिलता है वो कौन करता है क्या आपको लगता है बच्चा करता है गलत या तो पता है स्कूल में किस क्लास वालों को क्या जमा करना चाहिए मजे से 1000 रुपए चार्ज करते हैं माएं उनसे बनवाती है और ले जाके स्कूल में सम्मिट कर देती है हमारे देश की क्रियेटिविटी मैं आज यहां खड़ा हूं मैं क्यूं पता है इस्टी वोजनियाक की बात पत्राइब कि है कि और यह बूस्टे वक्त मेरे को पीड़ा या था पीड़ा जब मैंने उसको मना किया तो मुझसे कहता है कि सर उपर भी नौकरी नहीं मिलेगी नीचे भी नौकरीनी तो क्या करें आगे हैं हमारे देश की स्थिती ऐसी है कि 12th क्लास में पढ़ने वाले को डीडी बनाना नहीं आता, चेक साइन करना नहीं आता, वो पोश्ट आफिस में जाके एक छोटा सा प्रोसेस नहीं कर सकता कई बार यह सम्मा हुए कि उसने बैंक तक में कदम न रखाओ यह कैसी एजुकेशन विवस्था है जो फेल होने की इजाज़ती नहीं देती जो प्रयोक करने की इजाज़ती नहीं देती, कुछ दिनपूर फ्लाइट में मैं जो अमेरिका का एक प्रोफेसर मिला वो कहता है हमारे बच्चा स्कूल पास होते होते हैं और फास सेकेंड यूजी तक आते आते हैं वो कई बार अपने बजनेश शरू करके फेल हो चुका होता है और हमारेश कोज्च ग्रेजॉइट होते तक भी मा के पलू से बंधा हुए कट है वह के था सब्सक्राविघ कर लेता है वांचKY कर लेता है शूरी कर लेता है क्या खेंछ निया करता है क्या नियुक्ञ कुछ नहीं करता क्योंकि उसके घर gebracht मैनेज करके देता है एक तरफ गर manage करके देता है दूसरी तरफ school प्रयोग नहीं करने देता क्या गलत कहा इस्टिव वोजनियाक ने क्या गलत कहा मैं आपको बता रहा हूँ यही चलता रहा ना भारत पढ़े लिखे अनेंप्लाइबल लोगों का देश बन जाएगा पढ़े लिखे अनेंप्लाइबल लोगों का देश और मुझे याद पढ़ता है कुछ साल पहले नासकाम के जो हेड थे उन्होंने एक बयान दिया था हमको ठीक से इंग्लिष नी आती हमको ठीक से हिंदी नी आती हम ऐसे विचित रियुग में फस गये हैं जहां पर टियर टू टियर त्री सिटी के बच्चे को अपने इंग्लिष भी नी आती ठीक से और वो हिंदी में भी 77, 68, 85 नी बोल सकता वो खतम हो गया हो ना इधर करा तो अब क्या करें? देश को कलरको का देश बना दे? अब क्या करें? और जिस पे इतराते हो, सत्या नडेला, इंद्रा नुई, ये इंडिया ने बड़ा किया गया इनको, ये सब की प्रतिवा फॉरेन में जाके जब इन्होंने पोस्ट ग्रैजुईशन किये, बड़ी बड़ होते रही है खुश, लेकिन वही सत्या नडेला हिंदुस्तान में रहते तो निपड़ जाते हो, वहीं इंद्रा नुई हिंदुस्तान में रहती, तो आदे समय वो घर में बच्चों को बैलेंस करने में, उसके बाद समाच को बैलेंस करने में, उसके आद वर्क प्लेस को ब बिया के पिया से प्रॉडाम में में लोग आते हैं अलग अलग केस टेडिसें मुद को जगाते हैं उनको सोचने में मजबूर करते हैं नप में तो साथियों आज हमको आज पर सुचना होगा कि आईसे पढ़ाने से क्या ना पढ़ाना अच्छा है या हम सब मिल के आवाज उठाएं इस देश के एजुकेशन सिस्टम को प्रेयोक शील बनाने के लिए इस देश में असफलता को सम्मान दिलाने के लिए क्योंकि जीतने के पहले हारना जरूरी है नहीं तो हार से इतना भय पैदा हो जाएगा कि जीतने की कोशिश भी नहीं करोगे यहां तक की ट्राई नहीं करोगे इस देश में रिसर्च का एन्वाइरनमेंट डेवलप करने के लिए इस्थिती इतनी भी चितर है कंप्यूटर में आज जो बुक स्कुल में पढ़ाई जा रही है वो टेक्नोलॉजी तीन साल पहले आपसिलीट हो चुकी है लेकिन पुस्तक बदली नहीं गई वर्ड की जीन चीजों के बारे में आज हमारा एजुकेशन सिस्टम बात कर रहा है वो चीजे आधी से जादा आपसिलीट हो गई है और पुस्तक बदली नहीं गई है तीचर को नहीं पता है जब तीचर को नहीं पता और पुस्तक नहीं बदली और इंजिनिरिंग कॉलेज के अंदर डेमो के लिए जो मशीन थी वो मशीन 20 साल और 50 साल पुरानी है BCA जैसे कोर्स में जो व्यक्ति जिस कंप्यूटर पे चला रहा है वो कंप्यूटर 10 साल पुरान है ये बनेगा इंडिया इस तरीके से हम बनेगे सुपर फावर या इस तरीके से हम इंडिया से निकल के दुनिया में जहां जहां भी कोई अचीव करेगा उसको भारती मूल भारती मूल भारती मूल बोलके खुश होते रहेंगे अब भारती मूल नहीं भारत में टेलेंट पैदा करने होगा इसके लिए मैं आपसे आगरा करता हूँ यदि आप मेरी बात से सहमत है कि भारत का एजुकेशन सिस्टम रद्दी और कबार है इससे हजार गुन अच्छा तो हमारा गुरुकुल सा पुराने जमाने का, रिशियो मुनियों का, जहां पर बच्चों को शस्त्र चलाना सिखाय जाता था, जहां बच्चों को जानवरों को पालना सिखाय जाता था, जहां बच्चों को अपना अनाज खुद उगाना सिखाय जाते थे जहां उनको मल्य उद्स कि आज ने स्पिरिचोल इंटेलेक्चोल फिजीकल साड़े अस पे ध्यान दिया जाता था आज-ध्य इंडिया सचाई सुन लीजे यदि इंडिया का एजुकेशन सिस्टम ऐसा रहा हम कभी सुपर पावर नहीं बन पाएंगे हम उस्त कलरकों का देश बनकि रह जाएंगे हम पूरी दुनिया के लोगों के लिए काम करेंगे और पूरी दुनिया हमको नौकर बना के रख लेगी जो entrepreneurs का देश था वो नौकरों का देश हो जाया यदि आप मेरी बात चे सहमत है कि भारती education system को scrap करके practical education system जिसमें practical learning हो जिसमें intellectual जिसमें soulful जिसमें physical जिसमें अपने आप से एकांत में बात करना सिखाय जाये जिसमें खुद का short, strength, weakness, opportunity, threat जिसमें जिसमें लिसनिंग पर जोर दिया जाये जिसमें practical, practical और practical पर फोकस हो ऐसा education system यदि लाना है तो आपको इस वीडियो को share करना हुआ आपको इस वीडियो इतनी बड़ी तादा आज में share करना पड़ेगा जिससे कि school के teacher की college के professor की और शिक्षा मंत्रियों की इन सब की आखे खुल जाए आपको इसको भारत का top trending वीडियो बनाना पड़ेगा यदि आपको अपने बच्चों को बचाना है ने तो कल आपके माता पिताओने पर आपको अफसोस होगा क्योंकि आपके बच्चे पुछेंगे बड़े ओके इससे अच्छा तो पापा नहीं पढ़ाते तो जादा अच्छा होता यदि मेरा क्राफ्ट इसकूल से लाके मम्मी कोई करना था तो नहीं करवाते क्राफ्ट तो जादा अच्छा होता यदि मेरी ड्राइंग मम्मी को बनानी थी तो नहीं बनवाते तो ज्यादा अच्छा होता ये दंच लेने के लिए तैयार हो जाएए नहीं तो मेरे चैनल पर इतने कमेंट करिए